नमस्कार, मैं रतन सेन भारती। आज हम बात करेंगे सहारा इंडिया को लेकर। सहारा निवेशकों के लिए खुशखबरी है क्योंकि सहकारिता मंत्री की तरफ से रिफंड पोर्टल को लॉन्च कर दिया गया है। सहारा उपभोक्ताओं के लिए अच्छी खबर सामने आई है। सहारा में निवेश करने वाले निवेशकों के लिए अच्छी खबर सामने आई है, जिन्होंने अपने जीवन की कमाई का एक बड़ा हिस्सा अपने भविष्य के लिए सहारा के पास जमा कर दिया था कि वह आपको रिटर्न के रूप में एक राशि मुहैया कराएगी। बता दें कि केंद्र सरकार 18 जुलाई को सहारा रिफंड पोर्टल की शुरुआत कर दी है। बता दें कि इस दिन सहकारिता मंत्री अमित शाह के द्वारा चार समूहों में, यानी कि सहारा की जो चार अलग अलग समितियां हैं उस पर जो है आप क्लेम कर सकते हैं और उस पर जो है आप उस पोर्टल के माध्यम से जो है आप पैसा रिटर्न की मांग कर सकते हैं। उसे CRCS के तहत जो है वो लॉन्च किया गया है, यानी कि रिफंड पोर्टल जो सहारा की तरफ से बनाया गया है CRCS के तहत जो है इसे लॉन्च किया गया है। आपको बता दें कि इसी साल मार्च के महीने में केंद्र सरकार की तरफ से यह कहा गया था कि हम सहारा में फंसे निवेशकों का पैसा उन्हें लौटा देंगे। उसी महीने में सहारा समूह की चार सहकारी समितियों के करीब 10 करोड़ निवेशकों को 9 महीने के अंदर पैसे लौटाए जाने की बात कही गई थी। यह घोषणा न्यायालय के 5000 करोड़ रुपये सहारा सेबी रिफंड खाते में केंद्रीय सहकारिता समिति रजिस्ट्रार को हस्तांतरित करने के आदेश के बाद की गई थी। अब इधर सहकारिता मंत्रालय ने इस पूरे प्रकरण को लेकर एक बयान जारी किया, जिसमें उन्होंने कहा कि सहारा समूह के निवेशकों की तरफ से क्लेम प्रक्रिया को आसान बनाने के लिए मंगलवार यानी कि आज एक स्पेशल पोर्टल लॉन्च किया जाएगा, जो कि कर दिया गया है। सहकारिता मंत्री अमित शाह इस पोर्टल का उद्घाटन किए। साथ ही साथ इस पूरे मामले को लेकर मंत्रालय की तरफ से यह कहा गया कि सहारा समूह की सहकारी समितियों के वास्तविक जमाकर्ता की तरफ से वैध दावे जमा करने के लिए पोर्टल विकसित किया गया है। पोर्टल लॉन्च करते हुए सहकारिता मंत्री अमित शाह ने कहा कि 1 करोड़ लोगों को पूरी राशि लौटाई जाएगी, जबकि इसमें 4 करोड़ लोग ऐसे हैं जिन्हें कि शुरुआती समय में एक ट्रायल के रूप में यह कहा गया है कि दस-दस हज़ार रुपये की राशि दी जाएगी। साथ ही साथ ये भी कहा गया कि ये ट्रायल अगर सक्सेसफुल होता है, उन्होंने कहा कि ये ट्रायल सक्सेसफुल ही होगा, उसके बाद ये राशि जो दस-दस हज़ार की राशि है वो बढ़ा दी जाएगी और अमूमन 30,000 तक की राशि जो है उन्हें किस्तों में दे दी जाएगी। तब जो है ये प्रक्रिया पूरी तरह से समाप्त होने की बात कही गई है। अगर हमारे पास पैसे की कमी होती है तो गृह मंत्री का यह बयान है, इसमें उन्होंने कहा कि अगर हमारे पास पैसे की कमी होती है तो हम एक बार फिर से सुप्रीम कोर्ट का दरवाज़ा खटखटाएंगे और उन्हें कहेंगे कि हमारे पास अभी निवेशक बचे हैं और पैसे की कमी हो गई है, ऐसे में हमें और भी पैसे की ज़रूरत है। इस तरह से कहा गया है कि सहारा में निवेशकों के फंसे हुए पैसे लौटा दिए जाएंगे। साथ ही साथ ये भी बताया गया कि जिन निवेशकों को ऑनलाइन करने में परेशानी होगी उन्हें CSC के माध्यम से फॉर्म अप्लाई करने की सुविधा मिलेगी और पूरे पूरे देश में जहाँ जहाँ सीएससी केंद्र है, उन सभी को जो है ये गाइडलाइन भेजी जाएगी ताकि उन्हें भी फॉर्म भरने में दिक्कत ना हो। साथ ही साथ भारत सरकार के सहकारिता मंत्रालय ने सहारा की कंपनियों के नाम भी दिए हैं, जिसमें आपके पैसे फंसे हैं तो वहां से आप आसानी से निकलवा सकते हैं। उसमें Sahara credit cooperative society limited, Sahara universal multipurpose society limited, Sahara India credit cooperative society limited और smart multiple cooperative society limited है। हमारे सहारा समूह की इन सहकारी समितियों के पास पैसे जमा करने वाले निवेशकों को राहत दिलाने के लिए सहकारिता मंत्रालय ने उच्चतम न्यायालय में अर्जी दायर की थी, जिसके बाद शीर्ष अदालत ने उनके दावों की भरपाई के लिए 5000 करोड़ रुपए सीआरसीएस को ट्रांसफ़र करने का आदेश दिया था। आपको बता दें कि यहाँ से इन्हीं निवेशकों के पैसे वापस होंगे जिनके निवेश की अवधि पूरी हो गई है। साथ ही साथ गृह मंत्रालय ने यह भी भरोसा जताया है कि उन्हीं लोगों को ये पैसा मिलेंगे जो कि जिनके कागजात सही होंगे या फिर जो कि पैसे जमा किए होंगे सहारा के पास, अब जो है उन्हें रिटर्न के तौर पर मिलेगा। यानी कि गलत लोग जो है इस पे अप्लाई करने से भी कोई फ़ायदा नहीं, क्योंकि डॉक्यूमेंट वेरीफाई नहीं होने के बाद आपको पैसे नहीं मिलेंगे। आपको जानकर हैरानी होगी कि सबसे ज़्यादा निवेशकों का पैसा बिहार, झारखंड, उत्तर प्रदेश और मध्य प्रदेश के लोगों का है। लोगों ने अपने जीवन की एक गाढ़ी कमाई का एक बड़ा हिस्सा अपने भविष्य को ध्यान में रखते हुए जमा किया था। उन्हें क्या पता था कि जिस सहारा के पास हम अपना पैसा जमा कर रहे हैं वह आने वाले दिनों में ही उसे बेसहारा कर देगा। ऐसे में आए दिन सहारा इंडिया के नाम से कई केस दर्ज है, सड़कों पर लोग विरोध प्रदर्शन कर रहे हैं, लेकिन लोगों का पैसा उन्हें मिल नहीं रहा था। ऐसे में अब केंद्र सरकार के हस्तक्षेप के बाद पैसे मिलने की संभावना बढ़ी है। ऐसे में अब देखना है कि इन गरीबों का पैसा कब और किस तरह से उन्हें मिल पाता है। सहारा विवाद की शुरुआत का खुलासा साल 2009 में हुआ था, जब सहारा की दो कंपनियां सहारा हाउसिंग कॉरपोरेशन लिमिटेड और Sahara India real estate corporation ने अपना आईपीओ लेने की पेशकश की थी सेबी के पास। आईपीओ के आते ही सहारा की गड़बड़ियों का पोल खुलने लगा। सेबी के सामने ये बात आ गई कि सहारा ने गलत तरीके से चौबीस हज़ार करोड़ रुपए की रकम जुटाई है। इसके बाद जांच शुरू हुई और सेबी अनियमितता पाई गई। इसमें यह बात पता चला कि सहारा ने गलत तरीके से चौबीस हज़ार करोड़ रुपए जमा किए थे। इसके बाद जांच शुरू हुई और इसमें सहारा की परत दर परत खुलती चली गई और इसके बाद देश की तमाम जांच एजेंसियों ने सहारा पर शिकंजा कस लिया। सेबी ने सहारा के चौबीस हज़ार करोड़ रुपए रोक दिए। इधर जांच एजेंसियों ने सहारा की ज़मीन और कारोबार पर भी रोक लगा दिया, लेकिन फंस गया तो वह गरीब निवेशक जिसने अपनी कमाई का एक बड़ा हिस्सा सहारा के पास जमा किया था। ऐसे में अब सहकारिता मंत्रालय की तरफ से एक पोर्टल की शुरुआत की गई जिसमें आप अपनी सारी जानकारी डालकर पैसे की निकासी कर सकते हैं। तो इस तरह से सहकारिता मंत्रालय ने जो है सहारा में फंसे पैसों को जो है निकालने को लेकर एक पोर्टल जारी किया है और वहां से गरीब निवेशकों के पैसे निकलने की बात अब कही जा रही है। कहा जा रहा है कि एक करोड़ लोगों के जो है पूर्ण पैसा जो उनका है वो पूरा दिया जाएगा और चार करोड़ लोग और हैं जिन्हें भी जो है पैसे किस्तों में शुरुआत के समय में दस हज़ार, उसके बाद बीस तीस हज़ार तक का जो है इंस्टॉलमेंट कर कर के उन्हें पैसे लौटाने की बात कही गई थी। तो ये थी सहारा से जुड़ी हुई खबर। बिहार और बिहार जुड़ी हुई और भी ऐसे ही खबरों के लिए बने रहे हमारे चैनल के साथ। मुझे दीजिए इजाज़त, धन्यवाद।